इस वीडियो के अंदर में आपको बताऊंगा कि मोबाइल को आप किस प्रकार से एजे वायरलेस PC वेबकेम यूज़ कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर में प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको टाइप करना है IP वेबकेम आपके सामने ये application खुल जाएगी आपको ये application को install करना होगा ये application मैंने पहले से install की भी है मैं आपको दिखा देता हूं यह मैंने application पहले से install करकिया है अब इसके बाद आपको अपने mobile का hotspot on करना है तो यह मोबाईल का होट्सपोर्ट है इस बटन को आप दबा दीजी आपको मोबाईल का होट्सपोर्ट ओन हो जाएगा अब आपको अपने लैब्टॉप या डेस्टॉप पे जाना है और वाइफाय कनेक्शन में अपने मोबाईल होट्सपोर्ट को सेलेक्ट करना है यह MI3 मेरे mobile का hotspot है तो मैंने इसको connect कर दिया यह connect हो गया है और आप इसमें यह ज़रूर ही नहीं कि आपको internet चाहिए बेना internet के भी आप hotspot बना सकते हैं देख लिए और अब आपको IP webcam की application को open करना है यह open कर लिया हमने इसमें video preferences में जा सकते हैं video preferences में अच्छी quality के लिए 720p को select कर लिजिए select करने के बाद नीचे जाएंगे और start server पर click करना आप में और यह आपका mobile का camera on हो जाएगा अगर picture साफ नहीं आ रही है तो action button पर आपको focus को click करना होगा और picture साफ हो जाएगी इसके बाद अपने laptop या desktop पर google chrome या पर internet explorer को click करना है और जो भी address आपके mobile screen पर appear हो रहा है आपको address bar पर type करना होगा जैसे कि हाँ पर appear हो रहा है यह हमने type कर दिया और अब आपको enter button दबाना है जैसी आप enter press करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से screen appear होगी आपको browser पर click करना है ब्राउजर पर जैसी क्लिक करेंगे तो आपको screen display हो जाएगी लैप्टोप पर screen appear हो जाएगी चाहें तो आप LED flashlight भी on कर सकते हैं यहीं से आपकी mobile की LED flashlight भी on हो जाएगी I hope आपको यह तरीका समझ में आ गया होगा Thank you हुआ हुआ है